Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 14th of May 2024. तो गाइस आज है तारीख 14 मई 2024 और है ट्यूसडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स बनेंगे उन सभी करंट अफेयर्स को हम यहाँ पर डिटेल से डिस्कस करेंगे। यह वीडियो यूपीएससी और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो चलो शुभारंभ करते हैं। बट आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि मॉर्निंग में डेली बेसिस पे 5 बजे आपको ये वीडियो इसी चैनल पर मिल जाता है। कल से शुरू हुआ है, आज हमारा दूसरा दिन है। कल बहुत सारे कमेंट्स मैंने रिसीव किए थे कि सर डेली बेसिस पे कंटिन्यू रखना, बीच में छोड़ मत देना जैसे पहले आप कर रहे थे। बट ऐसा नहीं होने वाला है। अब ये वीडियो कंटिन्यू हुआ है तो रेगुलर बेसिस पर मिलेगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों ये है, पूरे लेक्चर को बहुत अच्छे से सुनना है फुल कंसंट्रेशन के साथ में, क्योंकि लास्ट में आपको प्रैक्टिस क्वेश्चंस करवाए जाएंगे। पूरे लेक्चर में से जो भी करंट अफेयर के क्वेश्चन बनेंगे उनको आप अटेम्प्ट करना, वो टेस्ट देना और देखना भाई आपका स्कोर क्या आ रहा है। इससे क्या होगा, आपकी मेमोरी पावर इंक्रीज होगी, कंसंट्रेशन पावर बढ़ेगी, क्योंकि अच्छे से सुनोगे तभी लास्ट में आंसर दे पाओगे। साथ ही साथ में कॉन्फिडेंस लेवल भी बढ़ेगा, क्योंकि डेली बेसिस पे आप ये क्वेश्चंस लगा रहे होंगे और एग्जामिनेशन में जब आ जाकर बैठोगे तो आपको लगेगा यार ये काम मैं डेली बेसिस पे कर रहा था, डेली क्वेश्चंस लगा रहा था, तो वहाँ पे एक कॉन्फिडेंस बूस्टअप मिलेगा आपको। और वही कॉन्फिडेंस जो बूस्ट होगा दोस्तों, वो काफ़ी सारे जो दूसरे एस्पिरेंट होंगे उनसे ज़्यादा हेल्प आपको ये प्रोवाइड करवाएगा। ये वीडियो इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर हम Indian Express के साथ साथ PIB, Down to Earth, Hindustan Times, Live Mint, हर एक इंपॉर्टेंट सोर्स को कवर कर रहे हैं। आप लेक्चर देखोगे तभी आप समझ पाओगे वीडियो के इंपॉर्टेंस को। ना दोस्तों, अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ वगैरह चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, then उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys, आपको ये वाला चैनल मिल जाएगा, उस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। यहाँ से आप डेली बेसिस पे इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। तो चलिए आते हैं आज के सबसे पहले आर्टिकल की तरफ। ये आर्टिकल जीएस पेपर नंबर 3 एनवायरनमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी रेलिवेंट है। तो दोस्तों बात हो रही है स्पर्म व्हेल के बारे में। अभी हाल ही में एक न्यूज़ छपी है खबर में, आपको पता होगा हमारे The Hindu में भी इसको कवर किया गया था कि जो साइंटिस्ट्स हैं वो अभी स्टडी कर रहे हैं कि आपस में दो स्पर्म व्हेल किस तरीके से बात करती हैं। इसको लेकर कुछ स्टडीज़ भी पब्लिश हुई हैं, जिस वजह से स्पर्म व्हेल डायरेक्टली न्यूज़ में है। और ये व्हेल हमारे एग्जाम के लिए भी रेलिवेंट हो जाती है, क्या चीज़ें बन सकती हैं क्वेश्चन के फॉर्म में वो भी आपको बताऊंगा। और स्टार्टिंग में बता ही चुका हूँ, बहुत ध्यान से हर एक चीज़ को सुनना है क्योंकि लास्ट में आपको टेस्ट देना होगा और उस टेस्ट से डरना नहीं, अटेम्प्ट करके जाना है, मज़ा आएगा आपको, बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो बात आती है स्पर्म व्हेल की। तो दोस्तों यहाँ पे जब बात आती है स्पर्म व्हेल की, तो ये एक सबसे बड़ी टूथड व्हेल है, यानी इसके दांत अगर आप देखोगे तो दांतों वाली जो व्हेल है उसमें से एक सबसे बड़े साइज़ की आपको ये व्हेल देखने को मिलेगी। बहुत इनॉर्मस साइज़ है और इसका आराम से पहचान किया जा सकता है। क्यों? इसका जो बॉडी शेप है, स्पेशली जो इसका हेड है वो स्क्वायर शेप में, आप यहाँ पे आप देख पाओगे चकोर सा है।
है ना। अब चकोर से शेप के साथ साथ दोस्तों इनका हेड तो बड़ा है ही, साथ ही साथ में इनके पास में ब्रेन भी बहुत बड़ा होता है। हमारे पूरे पृथ्वी पर सबसे बड़े सिर और सबसे बड़े ब्रेन के साथ में, दिमाग के साथ में कोई एनिमल प्रेजेंट है तो दोस्तों यहाँ पर वो है स्पर्म व्हेल। स्पर्म व्हेल का साइंटिफिक नेम है फाइसेटर मैक्रोसेफेलस। तो साइंटिफिक नेम को भी थोड़ा बहुत ध्यान रखना, ज़्यादा घुसने की इसमें ज़रूरत नहीं है। ये जो नाम है इतना खतरनाक सा, वो कैसे पड़ा या स्पर्म व्हेल कैसे बोलते हैं हम इसको, इसके पीछे का रीज़न है एक वैक्सी सब्सटेंस। एक वैक्सी यानी कि जैसा वैक्स प्रेजेंट होता है ना, मोम जो होता है, उस प्रकार का एक सब्सटेंस मिलता है जिसका नाम है स्पर्मेसिटी। ये जो सब्सटेंस है दोस्तों ये स्पर्म व्हेल के हेड में, इनके सर में पाया जाता है। ये एक प्रकार का ऑयल सैक है। अब दोस्तों यही स्पर्मेटी का कई बार लोग यूज़ करते हैं, ऑयल लैम्प्स के अंदर में यूज़ किया जाता था, लुब्रिकेंट्स के तौर पर यूज़ किया जाता था, कैंडल्स को बनाने के लिए भी यूज़ किया जाता था, ठीक है। तो ये आपको समझ में आया। तो इसी स्पर्मेसिटी से दोस्तों ये वर्ड पड़ा है स्पर्म व्हेल। इसके डिस्ट्रीब्यूशन की बात करेंगे तो दुनिया भर में यहाँ पर ये स्पर्म व्हेल पाई जाती है, ठीक है। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, they are found in all deep oceans. जितने भी समुद्र हैं, इक्वेटर से लेकर हमारे आर्कटिक, एंटार्क्टिक तक, सभी समुद्र के अंदर में यहाँ पर ये स्पर्म व्हेल पाई जाती है। फीचर्स की बात करेंगे तो डार्क ब्लू ग्रे कलर की या थोड़ा ब्राउनिश कलर की ये व्हेल्स नजर आती हैं, जिनके जो बेली होती है, जो पेट वाला हिस्सा है, उस पर वाइट कलर के पैचेस होते हैं, ठीक है। इनका जो यहाँ पर आपको साथ में फ्लिपर देखने को मिलेंगे वो छोटे साइज़ के यहाँ पे नज़र आते हैं। लाइफ स्पैन की बात करेंगे तो लगभग 60 साल तक एक स्पर्म व्हेल जीवित रह सकती है, ठीक है। एक हाईली सोशल मैमल है, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इसी स्पर्म व्हेल में से एक इंपॉर्टेंट चीज़ हमको मिलती है जिसका नाम है एम्बरग्रिस। और एम्बरग्रिस को लेकर ही आपको पता होगा थंबनेल में मैंने यहाँ पर एक चीज़ मेंशन कर रखी है। ये एम्बरग्रिस बेसिकली व्हेल की उल्टी है, वॉमिट। और ये वॉमिट को हम लोग कई बार बोलते हैं फ्लोटिंग गोल्ड, यानी तैरता हुआ सोना। क्यों? क्योंकि दोस्तों इस वॉमिट की कीमत बहुत ज़्यादा है, करोड़ों में है। इंटरनेशनल मार्केट में ये जो व्हेल की वॉमिट होती है ये करोड़ों में बिकती है, जिस वजह से यहाँ पे दोस्तों हमारे लिए ये भी जानना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, ठीक है। तो इसी वॉमिट को नाम दिया गया है एम्बरग्रिस। ध्यान रखिएगा ये बनती कहाँ से है, ये इसी स्पर्म व्हेल से मिलती है। स्पर्म व्हेल का जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वहाँ पर ये प्रोड्यूस होती है, ठीक है, जिसको नाम दिया गया है एम्बरग्रिस। और ये एम्बरग्रिस जब ये आती है पानी में तैरती रहती है, तैरती रहती है, धीरे धीरे साफ होती रहती है, फिर बाद में किसी ना किसी को मिल जाती है। अब जिसको भी मिल जाएगी ऑब्वियस सी बात है वो करोड़पति बनेगा अगर यहाँ पे पकड़ा ना जाए तो। अब बात आती है फ्लोटिंग गोल्ड की या एम्बरग्रिस की, ज़रा इसके बारे में डिटेल्स जानते हैं। कहाँ से आती है? स्पर्म व्हेल के इंटेस्टाइन से दोस्तों यहाँ पे निकल कर आती है। ये एक वैक्सी सॉलिड है, जैसा मोम होता है ना उस प्रकार की नजर आती है, ये फोटो है उसका। एक इन्फ्लेमेबल सब्सटेंस है और ध्यान रखिएगा जो भी फ्रेश एम्बरग्रिस होगा वो थोड़ा सा लाइट येलोइश कलर का होगा, जैसा यहाँ पर फोटो में आपको नजर आ रहा है।
ठीक है, अब क्वेश्चन ये है, क्या हर कोई स्पर्म व्हेल एम्बरग्रीस प्रोड्यूस करती है? ऐसा नहीं है दोस्तों, 100 में से केवल एक स्पर्म व्हेल ही यहाँ पर एम्बरग्रीस प्रोड्यूस कर सकती है। कहोगे अभी आपने थोड़ी देर पहले ये बोला था इसकी वैल्यू करोड़ों में है। हाँ बिल्कुल, करोड़ों में बिकता है, दो दो करोड़ तीन तीन करोड़ रुपए की यहाँ पर ये उल्टी बिकती है दोस्तों। इसके पीछे का रीज़न क्या है? रीज़न यहाँ पर यह है कि एम्बरग्रीस के अंदर में जो चीज़ें प्रेजेंट हैं वो एम्बरग्रीस में एल्कलॉइड्स, एसिड्स और कुछ और इंपॉर्टेंट कंपाउंड्स देखने को मिलते हैं जिसको बोलते हैं एम्बरीन। अब दोस्तों ये कुछ रेयर सब्सटेंस हैं, हर चीज़ में नहीं नज़र आते। इनके प्राइस इंटरनेशनल मार्केट में बहुत ज़्यादा हाई हैं। अब सवाल यह है कि भाई इनको करोड़ों में खरीदता कौन है, कहाँ ये इनका इस्तेमाल किया जाता है? तो दोस्तों जो बहुत बहुत महंगे परफ्यूम्स आते हैं ना, बहुत महंगे महंगे फ्रेग्रेंसेस हैं, उसके अंदर इन एम्बरग्रीस का यूज़ किया जाता है। तो एम्बरग्रीस का use specially cosmetic industry, perfumes वगैरह के अंदर में किया जाता है, आप ऐसा कह सकते हो। सेंट में यहाँ पर किया जाता है, सेंट प्रोड्यूस किए जाते हैं यहाँ पर, बहुत ज़्यादा कॉस्टली वाले, समझ गए। और कई सारे देशों में तो दोस्तों एम्बरग्रीस के व्यापार के ऊपर बैन भी लगाया हुआ है, जैसे यूएसए में, ऑस्ट्रेलिया में, इंडिया में। यहाँ पर आप प्रॉपर तरीके से ट्रेड नहीं करते एम्बरग्रीस का, ठीक है। ये चीज़ें रोक टोक में हैं, इनके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस हैं। क्यों? ऑब्वियस सी बात है, इन चीज़ों को बढ़ावा मिलेगा तो बहुत सारी स्पर्म व्हेल्स को फिर मारा जाएगा, उनकी हंटिंग होगी बार बार, लोग पकड़ के ख़त्म कर देंगे उनको, उनकी प्रजाति समाप्त हो जाएगी बिल्कुल इसी एम्बरग्रीस के लिए, समझ गए। चलिए आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। अगला आर्टिकल भी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, specially for the GS paper number three, defence and security. बात हो रही है कमिकाजे ड्रोन के बारे में। अब ये ड्रोन हाल ही में न्यूज़ में भी देखने को मिला था, हमने इसके बारे में ऑलरेडी एक कवरेज किया हुआ है। हुआ ये, अभी रशिया यूक्रेन के बीच का जो कॉन्फ्लिक्ट है वो बरकरार है। रशिया ने यहाँ पे लैंसेट कामिकाजे ड्रोन का इस्तेमाल किया है। वो यह ड्रोन है जिसके अंदर अमेरिका की एआई टेक्नोलॉजी का यूज़ किया गया है, जिस वजह से दोस्तों आपको ये प्रॉपर न्यूज़ में देखने को मिलेगा। एग्जाम में मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, ये जो न्यूज़ वगैरह है ना, खबर जो है इंपॉर्टेंट नहीं है, बट मैंने आपको एक सोर्स दिखा दिया है कि हाँ इस वजह से हम ये डिस्कस कर रहे हैं। काम की जो बात शुरू होती है दोस्तों वो यहाँ से शुरू होती है, जहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन आएगा। अब जैसे ये कामिकाजे ड्रोन, इसके बारे में सवाल आपसे बन सकता है। कई बार ऐसे वेपन्स को लेकर ऑलरेडी यूपीएससी सवाल पूछ चुका है, बड़े बड़े एग्जाम्पल्स आपको ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ। तो कामिकाजे ड्रोन दोस्तों छोटे साइज के अनमैंड एयरक्राफ्ट हैं। इस प्रकार के ड्रोन्स आपको देखने को मिलेंगे जिनके अंदर में आप एक्सप्लोसिव्स फिट कर सकते हो, यानी कि ये डायरेक्ट अटैक कर सकता है, बॉम्बार्डिंग कर सकता है, डिस्ट्रॉय कर सकता है, जहां पर भी यहां पर ये टारगेट करेगा वहीं पर एक्सप्लोड हो जाएगा। और इनको हम बोलते हैं स्विच ब्लेड ड्रोन्स, ठीक है। तो ये कामिकाजे ड्रोन को स्विच ब्लेड ड्रोन्स के नाम से भी जाना जाता है। सवाल यह है कि इस कामिकाजे ड्रोन का नाम ये कामिकाजे क्यों रखा गया, इसके पीछे का रीज़न क्या था? ये नाम लिया गया है वर्ल्ड वॉर टू से इंस्पायर होके। कैसे? वर्ल्ड वॉर टू जब हुआ दोस्तों तो उस समय पर एक जापानीज कामिकाजे पायलट थे, जिन्होंने यहाँ पर एक सुसाइड अटैक किया इंटेंशनली, जानबूझ के, क्या अपना जो प्लेन था, अपना जो एयरक्राफ्ट था स्पेशली, वो दुश्मन के ऊपर सीधा ले जाकर हिट कर दिया, क्रैश करवा दिया, तो उनकी जान गई, दुश्मन को भी खत्म कर दिया। तो वहीं से दोस्तों ये वर्ड लिया गया कामिकाजे, और इसी वर्ड से यहाँ पर ये ड्रोन को प्रोड्यूस किया गया। ये जो ड्रोन है इसके इंपॉर्टेंट फीचर्स भी आज के समय पर। मॉडर्न वर्जन के जो ये ड्रोन है इसके अंदर कैपेबिलिटीज़ हैं कि भाई ये बड़ी स्ट्राइक कर सकता है, अपने टारगेट्स को पूरी तरह से हिट कर सकता है। आप ये समझो इस ड्रोन को उड़ाकर आप भिड़ा सकते हो दुश्मन में, और मान लो दुश्मन का एक बड़ा टैंकर है, उसकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा है, आपकी ड्रोन की कॉस्ट बहुत कम है, तो सस्ते दाम में ही आप यहाँ पे उसका एक भारी नुकसान कर सकते हो। तो ये इसका एक इंपॉर्टेंट फीचर है। इस वजह से इस छोटे से ड्रोन को बहुत घातक माना गया है। क्यों? क्योंकि रडार की पकड़ में भी नहीं आता ये। इसमें फेशियल रिकग्निशन की टेक्नोलॉजी का भी यूज़ किया गया है, तो बिना किसी ह्यूमन इंटरवेंशन के, इंसान की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, यहाँ पर अपने टारगेट को प्रॉपर तरीके से हिट कर पाएगा, हर चीज़ को रिकग्नाइज करके। ये सब टेक्नोलॉजीज एडेड हैं। अब दोस्तों यहाँ पे बात यह है, ये जो यूएस के कामिकाजे हैं ये सबसे ज़्यादा एडवांस ड्रोन है। कामिकाजे में कई सारे वेरिएंट्स हैं, यूएस वाला सबसे एडवांस। और इसी क्लास में अगर आप देखोगे तो Russia, China, Israel, Iran, Turkey, इनके पास में भी यही सेम वर्जन्स आपको नज़र आएंगे। अभी रिसेंटली मैं बात कर रहा था कि रशिया के लैंसेट वाले ड्रोन की, तो ये लैंसेट थ्री ड्रोन क्या है? ये एक प्रकार का लॉइटरिंग म्यूनिशन है। इसके अंदर भी दोस्तों कई सारे प्रकार के जो वेपन्स है वो लगाए गए हैं, एआई टेक्नोलॉजी का यूज़ किया गया है ताकि ये सटीक तरीके से बिना किसी आ, कह सकते हो इंसान के आराम से ऑपरेट कर सके और आराम से अपने टारगेट को प्रिसाइजली हिट कर सके। तो ये बात हो गई कामिकाजे ड्रोन के बारे में। चलिए एक और super important article, again GS paper number three, environment वाली झोली में इसको फटाफट डाल दो। बात हो रही है सी एनिमोन के बारे में। अब ये सी एनिमोन क्या है दोस्तों? आपने कोरल्स का नाम सुना है ना? कहोगे सुना है, कई बार पढ़ाया गया है, बिल्कुल पढ़ाया गया है। समुद्र के अंदर इस प्रकार से रंग बिरंगी कोरल्स नजर आती हैं, बहुत सारी रंग बिरंगी आपको देखेंगे, खूबसूरत से फोटोज नजर आएंगे जब आप कोरल्स सर्च करोगे। लेकिन ये जो फोटो में दिखाई दे रही है ये कोरल्स नहीं है, ये भी एक प्रकार के इनवर्टिब्रेट एनिमल है। सॉफ्ट सी बॉडी होती है ऐसे जानवरों की, समुद्र के अंदर में पाए जाते हैं ये ये सारे के सारे समुद्री जानवर आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, अब होता यह है इनको नाम दिया गया है सी एनिमोन। अब ये कितने खास हैं ज़रा ये भी मैं आपको बताऊंगा। हुआ ये कि जो हमारे ICAR National Bureau of Fish Genetic Resource के साइंटिस्ट्स हैं, उन साइंटिस्ट्स आज के समय पर वहाँ पे ये बता रहे हैं, वो काम कर रहे हैं कि लक्षद्वीप आइलैंड्स के पास में समुद्र के अंदर जो ये सी एनिमोन्स पाए जा रहे हैं दोस्तों, यहाँ पे कहीं ना कहीं इनके ऊपर एक बहुत बड़ा खतरा देखने को मिल रहा है, जिस वजह से यहाँ पर ये न्यूज़ में देखने को मिला है, ये खत्म से हो रहे हैं।
अब एग्जाम के पर्सपेक्टिव से आपने पता होना चाहिए सी एनिमोन, सी एनिमोन के बारे में। तो ये क्या है? एक इन्वर्टिब्रेट एक्वेटिक एनिमल, समुद्र के अंदर पाया जाने वाला जीव आपको देखने को मिलेगा। बॉडी बिल्कुल इसकी सॉफ्ट सी है, लेकिन इन्वर्टिब्रेट है, इनकी कोई रीढ़ की हड्डी नहीं होती है, ध्यान रखिएगा। इनका एक क्षमता होती है डंक मारने की। ये जो कोरल्स वगैरह होते हैं ना, उन कोरल से काफ़ी ज़्यादा संबंधित आप इसको देख सकते हो, है ना, कोरल से मिलते जुलते आपको ये नजर आते हैं। लेकिन समुद्र में पाई जाती है और समुद्र में यहाँ पर ये इनका पूरा फैमिली पाई जाती है, जिसको यहाँ पर बोलते हैं फाइलम सेनिडेरिया, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे जैसे मैं आपको बता चुका हूँ इनके बारे में कि इनके अंदर एक डंक मारने की शक्ति देखने को मिलती है। दूसरी बात, ये जो एनिमोन आपको नजर आएंगे, इनका एक सिम्बायोटिक रिलेशनशिप होता है दूसरे एनिमल्स के साथ में। दूसरे एनिमल जैसे क्लोन फिश, ये जो क्लोन फिश है, ये जो मछली आपको देखने को मिलेगी दोस्तों, इनका एक गहरा कनेक्शन है इन एनिमल के पास में, इस इन एनिमोन से। ये एनिमोन ऐसे दिखाई पड़ते हैं, इनके ऊपर जो आपको ये दिखाई रहे हैं ऐसे हेरी से, ये क्या है दोस्तों? ये टेंटिकल्स हैं इनके। ये आप देख पाओगे फिश है। अब fish, clown fish specially, clown fish और इधर एनिमोन के बीच का एक गहरा संबंध है। वो संबंध क्या है? इन मछलियों के लिए ये एनिमोन एक प्रकार का घर का काम करते हैं और उस मछली को दूसरी बड़ी मछली से बचाते हैं, कहीं दूसरी बड़ी मछली आके उसको खाना जाए, समझ गए? तो ये बचाने का काम करता है। लेकिन उसके बदले में इन एनिमोन्स को क्या मिलता है? तो एनिमोन्स को दोस्तों यहाँ पे मछली का जो बचा हुआ खाना है वो यहाँ पर मिल जाता है खाने को, तो एनिमोन को कुछ मिल जाता है इसके बदले में। तो दोनों को एक दूसरे का फायदा मिल रहा है, दोनों एक दूसरे की ज़रूरत को पूरा कर रहे हैं, ठीक है। तो इस तरीके से क्लोन फिश के साथ में इनका एक रिलेशन देखने को मिलता है। और केवल क्लोनशिप के साथ में नहीं, इन एनिमोन का रिलेशनशिप दोस्तों हर्मिट क्रैब्स के साथ में भी नजर आता है। क्रैब्स ये केकड़े समझ रहे हो, केकड़ों के साथ में भी इनका एक संबंध है। क्या संबंध है जरा मैं आपको ये बताता हूँ। तो दोस्तों ये जो एनिमोन है ये क्या करते हैं, ये अपने आप को केकड़ों से पूरी तरह से अटैच कर लेते हैं। आप देख पाओगे नीचे क्रैब है, इसको, इसके ऊपर ये एनिमोन है, एनिमोन चिपक सा गया है इसके ऊपर। अब ये केकड़ा चलेगा आगे आगे, एनिमोन क्या करेंगे, केकड़े के साथ साथ अपने लिए फूड को खोज सकते हैं, खाने को यहाँ पर खोज सकते हैं। और इसके बदले में केकड़े को क्या मिल रहा है, केकड़े को यहाँ पर प्रोटेक्शन मिल रही है बाकी सारे दूसरे जानवरों से, कोई दूसरा बड़ा जानवर आकर इसको खा नहीं सकता, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर ये एक दूसरे के साथ में रिलेशन में आपको नजर आएंगे। क्लियर हो गया? तो सी एनिमोन्स के बारे में ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं जिसको ध्यान में रखना होगा। आगे आते हैं एक और इंपॉर्टेंट आर्टिकल पर। बात हो रही है United Nations Forum on Forest, जंगलों को लेकर दोस्तों बात करने वाला एक पर्टिकुलर ग्रुप, एक पूरा मंच आपको देखने को मिलेगा जिसके बारे में आज हम डिस्कशन करेंगे। हाल ही में ये न्यूज़ में क्यों आया, ये आपको ऊपर इसकी एक खबर देखने को मिलेगी। ये न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि दोस्तों अभी यूनाइटेड नेशन जो फोरम ऑन फॉरेस्ट है, ये जंगलों की बात करने के लिए, इनके डिस्कशंस को करने के लिए जो ये मंच है यूनाइटेड नेशन का, इसका 19वां सेशन चल रहा था, जहां पर अभी ये डिक्लेरेशंस को लेकर बड़े लेवल के बातचीत को लेकर डिस्कशंस हुए।
अब दोस्तों इस बेसिस पर अगर हम प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से देखें तो डायरेक्टली आपसे United Nation Forum on Forest के बारे में क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो ये बॉडी है क्या? ये जो बॉडी है इसको बनाया गया था साल 2000 में। बनाने वाली बॉडी कौन सी है, इसको एस्टेब्लिश करने वाली जो बॉडी है वो है United Nation Economic and Social Council of the United Nation. Please ध्यान रखिएगा, ये वो बॉडी है जिसने United Nation Forum of Forest को यहाँ पर एस्टेब्लिश किया, बनाया। अब ये जो United Nation Forum on Forest है, जो जंगलों की बात कर रहा है, इसका स्पेशल काम क्या है? जो हर प्रकार के जंगल जंगल हैं उसके डेवलपमेंट के ऊपर फोकस करना, उसका प्रॉपर मैनेजमेंट करना, उसके प्रोटेक्शन की बात रखना, ठीक है। तो दोस्तों ये जो पूरा मंच है ये हर साल बैठता है, मीटिंग होती है यूनाइटेड नेशन के हेडक्वार्टर में, यानी न्यूयॉर्क के अंदर, जहां पे हर एक रिप्रेजेंटेटिव बैठा होता है। सभी कंट्रीज जो भी इसका हिस्सा है वो बैठकर बातचीत करती हैं, मैटर्स के ऊपर डिस्कशन करती हैं, कैसे जंगलों को एक प्रोटेक्शन दी जा सकती है, कैसे जंगलों को आगे यहाँ पर बचाया जा सकता है। तो कई सारे देश इस बॉडी का हिस्सा हैं। सवाल यह है क्या भारत भी इसका हिस्सा है? तो बिल्कुल, इवन इंडिया तो इसका एक फाउंडिंग मेंबर है। भारत ने साथ में मिलकर दूसरे कंट्रीज के साथ में मिलकर इस फोरम को यहाँ पर बनाया, इस United Nation Forum on Forest को बनाया। तो ध्यान रखिएगा इंडिया इसका एक फाउंडिंग मेंबर है। तो दोस्तों जो 19वां सेशन रिसेंटली हमको देखने को मिला है, जो डिक्लेरेशन है, इसका मेन मकसद यह है कुछ एग्रीमेंट्स यहाँ पर अचीव करना, जैसे हाई लेवल का प्रोटेक्शन देना हमारे जंगलों को, है ना। साथ ही साथ में जो हमारा United Nation strategic plan for forest है इसको इम्प्लीमेंट करना। ये प्लान क्या है दोस्तों? तो 2017 में ये प्लान लेकर आया गया था, जिसका 2030 तक लागू करना एक टारगेट था। यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं जिसको फॉलो करना है, जंगल की कटाई को कम करना है, जंगल जो आज के समय पर बर्बाद हो रहे हैं उसको रोकना है। तो साथ ही साथ में यहाँ पे कुछ और रूल्स एंड रेगुलेशंस प्रोवाइड करवाता है, दूसरे दूसरे बॉडीज़ के साथ में मिलकर काम करने की कोशिश करता है। साथ ही साथ में दोस्तों ये जो बॉडी है, ये जो हमारा स्ट्रैटेजिक प्लान है, ये एक तरीके से कह सकते हो कि और रिकमेंडेशंस देने का काम करता है कि कैसे दूसरी और इंपॉर्टेंट बॉडीज़, एनवायरनमेंट से संबंधित बॉडीज़ हमारे साथ में कोलैबोरेट करके हमारे जंगलों को सुरक्षित कर सकती हैं। समझ गए? तो ये थी बेसिक चीज़ें। फैक्ट्स पे ध्यान रखिएगा क्योंकि टेस्ट देना है अभी आपने थोड़ी देर में। चलिए एक और टॉपिक, बात हो रही है कावासाकी डिजीज़ के बारे में। जीएस नंबर टू हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से रेलिवेंट है। तो कावासाकी डिजीज़ हाल ही में चर्चा में देखने को मिला। पहले हम ये जानेंगे इसके पीछे का रीज़न क्या है, ये न्यूज़ में कब और कहाँ कवर किया गया और सबसे पहली बात क्यों कवर किया गया। तो दोस्तों दो लड़कियां बेबी गर्ल के अंदर में ये जो कावासाकी डिजीज़ है वो पाई गई है, और वो जो डिजीज़ थी उनमें वो थोड़े दिनों पहले देखने को मिली। अब उनको सक्सेसफुली ट्रीट कर लिया गया है कोयम्बतूर मेडिकल कॉलेज के अंदर अभी हाल ही में, जिस वजह से ये न्यूज़ में बना हुआ है। तो ये तो आपको खबर समझ में आई, लेकिन जैसे मैंने आपको बताया खबर में कुछ नहीं रखा हुआ, इससे हटकर बैकग्राउंड डेटा सिलेबस से लिंक करके पढ़ना ज़रूरी है, क्योंकि इस पूरे आर्टिकल में जो निचोड़ निकल कर आता है वो यही है कि भाई कावासाकी डिजीज़ है क्या आखिरकार, जो इतने न्यूज़ में बनी हुई है। तो कावासाकी डिजीज़ दोस्तों एक रेयर हार्ट कंडीशन है, सीधा दिल से संबंधित एक प्रॉब्लम है जिसमें बहुत तेज़ बुखार आता है, उसके अलावा जो हमारी ब्लड वेसल्स हैं उनमें सूजन आ जाता है। और ध्यान रखिएगा ये बीमारी ज़्यादातर बच्चों को अफेक्ट करती है, स्पेशली वो बच्चे जिनकी उम्र पाँच साल से कम होती है। ठीक है, ये जो कावासाकी डिजीज़ है ये कह सकते हो बच्चों के अंदर जो हृदय से संबंधित बीमारी होती है उसमें एकदम लीडिंग कॉज पर है। ये कंडीशन की वजह से यहाँ पर क्या होता है, जो इम्यून सिस्टम है वो हमारे ब्लड वेसल्स को अटैक करता है, जिस चक्कर में हमारी ब्लड वेसल जिसमें खून बह रहा है वो भी सूज जाती हैं, हमारी कोरोनरी आर्टरीज यहाँ पर सूज जाती हैं, जिससे ब्लड हमारे हार्ट तक प्रॉपर नहीं पहुँच पाता। इससे और भी कई सारी प्रॉब्लम्स होती हैं, स्किन में प्रॉब्लम्स होती हैं, बच्चे के माउथ, नोज, थ्रोट के अंदर भी दोस्तों कई सारे इश्यूज देखने को मिलेंगे। अब अगर यहाँ पर किसी को कावासाकी डिजीज़ होती है तो उसके कुछ सिम्टम्स नज़र आते हैं, जैसे आंखें बिल्कुल लाल हो जाना, है ना, शरीर पर रेड कलर के रैशेस स्टार्ट हो जाना, इरिटेशन होना बार बार, आपके गर्दन के अंदर एक सूजन हो जाना, गांठ सी पड़ना, बुखार रहना पाँच दिन या पाँच से लगातार और ज़्यादा दिन तक। तो लक्षण में यही है, काफ़ी तेज़ बुखार, रैशेस, हाथ के अंदर सूजन, इरिटेशन होना, पैर में सूजन होना, आंखों के अंदर बिल्कुल लालपना होना, सूजन होना, आपके जो नेक की लिम्फ ग्लैंड्स है वो यहाँ पर सूज जाती है, एक गांठ सी पड़ने लगती है, मुंह में सूजन हो जाती है, होंठ में सूजन हो जाती है। तो ये जो डिजीज़ है दोस्तों, इसके बारे में सबसे पहली बार जो डिस्क्राइब किया गया था वो जापान के अंदर किया गया था, और जापान के अंदर में इस बीमारी के बारे में सबसे पहली बार बताने वाले जो व्यक्ति थे वो थे Tomisaku Kawasaki. That is why इस बीमारी का नाम कावासाकी डिजीज़ रखा गया। 1967 में इन्होंने इस डिजीज़ के बारे में बताया था, जब पहला केस जापान के अंदर में यहाँ पर देखने को मिला, स्पेशली जापान के यहाँ पे आउटसाइड ऑफ जापान देखने को मिला हवाई में 1976 में। सवाल यह है ये बीमारी होती कैसे है, इसके पीछे का मेन रीज़न क्या है, कारण क्या है? तो कावासाकी डिजीज़ का जो मेन कॉज है दोस्तों, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो स्पेशली यहाँ पर जो अर्ली स्प्रिंग है, है ना, या कभी सर्दियाँ लेट आती हैं, तो यहाँ पर ज़्यादातर केसेस इसी दौरान, इसी बदलते मौसम में यहाँ पर नज़र आते हैं। ठीक है, चलिए आते हैं एक और रेलिवेंट आर्टिकल पर। बात हो रही है पनामा के बारे में। Very very important places in news वाले सेक्शन में इसको डाल सकते हैं। तो पनामा अभी हाल ही में न्यूज़ में आया, क्यों? पनामा नाम का जो एक देश है दोस्तों, वो अमेरिका, ये ऊपर यूएसए है यानी कि आपका नॉर्थ अमेरिका है, नीचे आप देख पाओगे कोलंबिया, ब्राज़ील, वेनेजुएला, ये आपका साउथ अमेरिका है। तो नॉर्थ अमेरिका साउथ अमेरिका के बीच में यहाँ पर एक छोटा सा देश है पनामा, जिसकी कैपिटल है पनामा सिटी। और पनामा के आसपास देखोगे तो दो समुद्र नजर आएंगे, इधर है ऊपर कैरेबियन सी और नीचे है पैसिफिक ओशन। पनामा से आगे जाओगे तो कोस्टारिका नाम का एक देश मिलेगा।
नीचे कोलंबिया मिलेगा, बराबर में वेनेजुएला है। ध्यान रखिएगा, तो ये लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी हाल ही में पनामा न्यूज़ में क्यों आया? क्योंकि पनामा दोस्तों अपने इमिग्रेशन पॉलिसी के अंदर में कुछ चेंजेस कर रहा है, उस वजह से खबरों में बना हुआ है। लेकिन लोकेशंस आपके लिए बहुत ज़्यादा रेलिवेंट है। तो पनामा देश की जब बात कर रहे हैं दोस्तों, तो ये आपके सेंट्रल अमेरिका है। सिंपल सी बात है, ऊपर नॉर्थ अमेरिका है, नीचे साउथ अमेरिका है, तो बीच में सेंट्रल अमेरिका ही होगा। तो इस सेंट्रल अमेरिका वाले हिस्से में ये पनामा आपको नजर आएगा, जो कि इस्थमस ऑफ पनामा पे लोकेटेड है। ये हमारे नॉर्थ और साउथ अमेरिका को जोड़ने का काम करता है, क्योंकि जस्ट किनारे ही आपको ये नजर आएगा। इसके आसपास बाउंड्रीज को देखोगे तो कोस्टा रिका यहाँ पे नज़र आती है, कोलंबिया यहाँ पे नज़र आती है। ये दोनों देश इसके साथ में बाउंड्रीज को शेयर करते हैं। नीचे आपका पैसिफिक ओशन, ऊपर आपका कैरेबियन सी भी यहाँ पर नज़र आएगा। ठीक है। अब दोस्तों ज़्यादातर जो पैनामेनियंस हैं, यानी कि इस पनामा में रहने वाले जो लोग हैं, वो या तो यहाँ के रहने वाले लोग हैं, नेटिव पीपल हैं, या यूरोपियंस हैं, एफ्रो कैरेबियंस हैं, या इमिग्रेंट्स हैं, दुनिया भर से जो लोग गए हैं वहाँ पर, वो लोग आपको देखने को मिलेंगे। प्लस पनामा में एक खास बात यह है कि ये शहर या ये देश बेसिकली वो है जहाँ पर एक सबसे बड़ा रेन फॉरेस्ट देखने को मिलता है पूरे वेस्टर्न हेमिस्फीयर में, अमेजन बेसिन के बाद। क्योंकि रेन फॉरेस्ट की बात करेंगे तो यहीं पर आपके अमेजन के जंगल फैले हुए हैं। तो इस अमेजन बेसिन के बाहर अगर कहीं पर ये रेन फॉरेस्ट प्रेजेंट है पूरे वेस्टर्न हेमिस्फीयर में, तो वो हमारे पनामा में प्रेजेंट है। पनामा की कैपिटल पनामा सिटी डिस्कस कर चुका हूँ। भाषा यहाँ पे स्पेनिश यूज़ की जाती है। और यहीं पर इस देश के नाम पे एक इंपॉर्टेंट कैनाल आता है जिसका नाम है पनामा कैनाल। जैसा आपने स्वेज कैनाल का नाम सुना होगा, उसी प्रकार से दोस्तों यहाँ पर पनामा कैनाल भी है। पनामा कैनाल एक आर्टिफिशियल कैनाल है जिसको यहाँ पे अमेरिका ने बनाया था। एक सेकंड रुको, मैं आपको एक फ़ोटो दिखाता हूँ। यार शायद मैं फ़ोटो नहीं लेकर आया हूँ पनामा कैनाल का, माफ़ी चाहूँगा। बट यहीं पास में एक कैनाल आपको देखने को मिलेगा, पनामा कैनाल, जहाँ से जो जहाज़ वगैरह हैं वो पास होते हुए नज़र आते हैं। ठीक है, तो जैसा आपका स्वेज कैनाल है ना, जो पास होता है मेडिटेरेनियन सी तक जाता है, रेड सी को जोड़ता है, वैसे यहाँ पर पनामा कैनाल है। एक पैना एक कैनाल सा बना दिया गया, एक छोटा सा रास्ता बना दिया गया समुद्र में, जो कि आपके अटलांटिक और पैसिफिक को जोड़ने का काम करते हैं। ये जो कैनाल है इसको अमेरिका ने बनाया था 1904 से लेकर 1914 के बीच में, और ऑफिशियली इसको ओपन किया गया 15 अगस्त 1914 में। आज के समय पर ये जो पनामा कैनाल है, इसका जो ओनर है वो खुद यहाँ पर पनामा देश आपको देखने को मिल जाएगा। स्टार्टिंग में यूएस के पास में ओनरशिप थी, लेकिन बाद में यूएस ने ये ओनरशिप ट्रांसफ़र कर दी पनामा को। तो पनामा के पास में सारी की सारी ओनरशिप इस पनामा कैनाल की नज़र आती है। ठीक है, चलिए आगे आते हैं एक और इम्पोर्टेंट आर्टिकल पर। यहाँ पर बात हो रही है टी सेल्स के बारे में दोस्तों।
तो अभी न्यूज़ में ये टी सेल्स बने हुए हैं, हुआ क्या है अभी यहाँ पर दोस्तों एक नया क्लिनिकल ट्रायल हमको देखने को मिला जहाँ पर कुछ टी सेल्स दोस्तों यहाँ पर बोला जा रहा है उनको इन्फ्यूज़ किया गया है बच्चों के अंदर जो टाइप वन डायबिटीज़ से गुजर रहे हैं। उसके रिजल्ट्स को लेकर यहाँ पे कुछ डिस्कशंस हुए हैं जिस वजह से ये चर्चाओं में आपको नजर आएगा। सवाल यह है ये जो टी सेल्स हैं ये होते क्या हैं, कैसे काम करते हैं, इनका जानना हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि बी सेल टी सेल को लेकर ऑलरेडी यूपीएससी एक सवाल आपसे पूछ चुका है, याद है ना आपको। तो टी सेल दोस्तों एक प्रकार के व्हाइट ब्लड सेल, आपको पता है ना आपके पास में रेड ब्लड सेल्स हैं, आरबीसीज हैं, प्लस डब्ल्यूबीसीज यानी कि व्हाइट ब्लड सेल्स हैं। तो ये टी सेल भी क्या है, एक प्रकार का व्हाइट ब्लड सेल है। इसको हम टी लिम्फोसाइट या थाइमोसाइट के नाम से जानते हैं। टी सेल आपके इम्यून सिस्टम का एक इंपॉर्टेंट हिस्सा है। ये डेवलप होता है हमारे स्टेम सेल से, हमारे बोन मैरो के अंदर जो स्टेम सेल है वहीं से टी सेल डेवलप होता है। सवाल यह है कि इन टी सेल का काम क्या है, ये करते क्या है हमारी बॉडी में? तो दोस्तों ये हमें इन्फेक्शन से बचाने का काम करते हैं, कैंसर से लड़ने में हमारी मदद करते हैं, हमारी बॉडी को इन्फेक्शन से बचाते हैं। और ध्यान रखिएगा टी सेल्स के भी दो प्रकार होते हैं, एक होता है साइटोटॉक्सिक टी सेल्स जो कि हमारे इन्फेक्शन वाले जो सेल्स होते हैं उनको ख़त्म करने का काम करते हैं, हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करते हैं। दूसरे होते हैं हेल्पर टी सेल्स जो बेसिकली सिग्नल सेंड करने का काम करते हैं, सिग्नल्स यहाँ पर भेजते हैं, ठीक है, कि भाई यहाँ पर क्या है, इम्यून सेल्स जो हैं उनको यहाँ पर क्या करना होगा, ये इन्फेक्शन से लड़ना होगा, ये सिग्नल भेजने का काम करते हैं। तो दोनों टी सेल्स के प्रकार ध्यान रखिएगा। अब बात आती है टी सेल्स की, तो ये करते क्या है दोस्तों, आपको काम पता चल चुका है, सर्कुलेट करते हैं और जैसे यहाँ पर इनको एक एंटीजन मिल जाता है कि हाँ भाई बाहरी इन्फेक्शन है बॉडी के अंदर में, तो उसको ये किल करने का काम करते हैं, ख़त्म करने का काम करते हैं, ठीक है। अब जब एक टी सेल रिसेप्टर फिट हो जाता है और इसको एक एंटीजन मिल जाता है, यानी कि बाहरी एक इन्फेक्टेड सेल मिल जाता है, तो जो यहाँ पे किलर टी सेल है वो कुछ साइटोटॉक्सिन रिलीज करता है और ये साइटोटॉक्सिन क्या करते हैं, हमारे जो खराब वाले सेल हैं इनको मारने का काम करते हैं। तो ये टी सेल है जो कि आपको इन्फेक्शन से बचाने का वर्क करता है, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक डेटा हो गया, ध्यान रखिएगा। अब चलिए कुछ आते हैं क्वेश्चंस के ऊपर में। अगर आपने पूरा लेक्चर ध्यान से सुना है, जो कि सुना ही होगा, तो आप इन सभी क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर पाओगे। मैं आपको सारे क्वेश्चंस बताऊंगा, स्टार्टिंग में केवल क्वेश्चन क्वेश्चन बताऊंगा, उनके आंसर आप हाथों हाथ नीचे कमेंट सेक्शन में लिखते चलना ऑनेस्टी के साथ में। फिर लास्ट में एक साथ सभी क्वेश्चंस के आंसर्स मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो आप सभी उन आंसर्स को रीचेक करना, देखना क्वेश्चन आपने सही किया गलत किए हैं, आप किस लेवल पर कहाँ पे चूक रहे हो, कौन सा क्वेश्चन गलत किया है, कहाँ पर सही हुआ है, कितना सही हुआ है, पूरा स्कोर नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना है, लिखे बिना नहीं जाना है। सवाल नंबर एक, भाई स्पर्म व्हेल के रेफरेंस में आपके सामने दो स्टेटमेंट्स हैं, बताना है इन दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला, स्पर्म व्हेल एक सबसे बड़ी टूथड व्हेल की कैटेगरी में आती है, तो सबसे बड़ी टूथड व्हेल्स हैं ये। दूसरा, स्पर्म व्हेल केवल और केवल ट्रॉपिकल ओशंस में पाई जाती हैं, कन्फाइंड टू ट्रॉपिकल ओशंस। तो बताओ दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। Option number A one only, B two only, C दोनों सही हैं या डी दोनों के दोनों गलत हैं। तो इसका सही आंसर सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, यहां पर बात हो रही है टी सेल के रेफरेंस में आपके सामने दो स्टेटमेंट्स है, बताओ कौन सा सही है। अभी थोड़ी देर पहले ही टी सेल्स आपने पढ़े हैं। पहला क्वेश्चन बोलता है टी सेल जो है एक प्रकार का रेड ब्लड सेल है यानी आरबीसी है। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि जो टी सेल है दोस्तों ये आपके इम्यून सिस्टम का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, हिस्सा है, जो कि आपके बॉडी को इन्फेक्शन से बचाने का काम करता है। तो बताओ दोनों स्टेटमेंट्स में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। ऑप्शन नंबर है one only, B two only, C दोनों सही है या डी दोनों के दोनों गलत हैं। ठीक है, now next question interesting one, बात हो रही है कावासाकी डिजीज के बारे में। अगेन कावासाकी डिजीज को लेकर फिर से आपके सामने दो स्टेटमेंट्स हैं, बताओ भैया इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला कि जो ये कावासाकी डिजीज है ये एक प्रकार का रेयर हार्ट कंडीशन है, बहुत कम ही से यहाँ पर यह हार्ट से संबंधित इशू देखने को मिलता है, जिसमें एक इंसान को फीवर हो सकता है, बुखार ज़्यादा हो सकता है, प्लस उसके जो ब्लड वेसल्स हैं उनमें भी सूजन देखने को मिलती है। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि जो कावासाकी डिजीज है दोस्तों ये ज़्यादातर जो बूढ़े लोग हैं इनको ये अफेक्ट करती है। तो बताओ दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। Option number A one only, B two only, C दोनों सही है या डी दोनों के दोनों गलत हैं। अब अगला क्वेश्चन बात करता है सी एनिमोन्स के बारे में। तो सी एनिमोन्स को लेकर अगेन आपके सामने फिर से दो स्टेटमेंट हैं, बताइए कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला, जो सी एनिमोन है ये एक प्रकार के वर्टिब्रेट एक्वेटिक स्पीशी हैं जो कि समुद्र के बॉटम में पाए जाते हैं। ध्यान से, बहुत ध्यान से, क्योंकि कंसंट्रेशन का यही मतलब है कि कितने सतर्कता से, कितने आप कह सकते हो चीज अच्छी तरीके से आपने चीज़ों को सुना है। ठीक है, क्योंकि इसमें एक दो वर्ड का खेल हो जाता है, हम एग्जाम में वहीं पे गलती कर देते हैं। तो पहला स्टेटमेंट देखना, बताना सही है गलत है। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि जो ये सी एनिमोन्स हैं दोस्तों ये जाने जाते हैं एक सिम्बायोटिक रिलेशनशिप बनाने के लिए हर्मिट क्रैब के साथ में। तो बताओ दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। ऑप्शन नंबर है one only, B two only, C दोनों सही है या डी दोनों के दोनों गलत हैं। Now next question again interesting सा, United Nation Forum on Forest को लेकर आपके सामने दो स्टेटमेंट्स हैं, फिर से बताना है कौन सा सही है। पहला, ये जो United Nation Forum on Forest दोस्तों इसको एस्टेब्लिश, इसको बनाया गया था United Nation Economic and Social Council of the United Nation नाम की बॉडी के माध्यम से। दूसरा, इंडिया जो है इस ऑर्गेनाइजेशन का फाउंडिंग मेंबर नहीं है, India is not a founding member of this organisation. तो बताइए दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। Option A one only, B two only, C दोनों सही है या डी दोनों के दोनों गलत हैं।
तो दोस्तों ये थे हमारे सारे के सारे क्वेश्चंस। आई होप आप लोगों ने सभी क्वेश्चन को बिल्कुल सही सही अटेम्प्ट किया होगा। जो भी आपका स्कोर आया है उसको प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में लिखिए कितने में से कितने क्वेश्चन आपके सही हैं और गलती हुई है तो कहाँ हुई है। अब चलिए मैं एक एक करके पहले सभी क्वेश्चन के आंसर को बताता हूँ, तभी तो आप अपना रिजल्ट लिख पाओगे। तो यहाँ पे बात हो रही थी United Nation Forum on Forest को लेकर, बताओ दोनों में से कौन सा सही है। आप देखोगे तो बात हो रही है पहला वाला कि भाई इस बॉडी को बनाया गया था United Nation Economic and Social Council of the UN. हाँ बिल्कुल सही बात है, अभी हमने पढ़ा था। दूसरा कि इंडिया इसका फाउंडिंग मेंबर नहीं है, ये गलत है। इंडिया इसका फाउंडिंग मेंबर है, मैंने ये जोर भी लगाया था इसके ऊपर, बताया था कि आपको इवन इंडिया यहाँ पर इसका एक इंपॉर्टेंट मेंबर आपको देखने को मिलेगा जिसने उस ऑर्गेनाइजेशन को बनाया। तो that is why option number B two only is the correct answer. Sorry two कह रहा हूँ, one only is the correct answer, option number A आपका सही है, बाकी तीनों गलत हैं। फिर आपसे पूछा गया था नेक्स्ट क्वेश्चन में सी एनिमोन्स के बारे में, तो अगेन दोनों स्टेटमेंट है, दोनों में से बताओ कौन सा सही है। पहला देखो यहीं पर गेम हो गया एक वर्ड से बस खाली, कि जो सी एनिमोन है एक वर्टिब्रेट एक्वाटिक स्पीशी है। दोस्तों ये वर्टिब्रेट नहीं है, इनवर्टिब्रेट है। इनवर्टिब्रेट मतलब सॉफ्ट सी बॉडी है, बिना रीढ़ की हड्डी की बॉडी है। तो पहला स्टेटमेंट तो हो गया हमारा खत्म। दूसरा, ये जो सी एनिमोन्स है दोस्तों, इनका एक इंपॉर्टेंट रिलेशनशिप होता है हर्मिट क्रैब के साथ में। जी हाँ बिल्कुल ये सही है, तो that is why option number B two only is the correct answer. फिर आपसे अगले प्रश्न में पूछा गया था कावासाकी डिजीज को लेकर, बताओ दो में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला, ये एक रेयर हार्ट कंडीशन है जिससे बहुत ज़्यादा तेज बुखार हो सकता है, ब्लड वेसल्स में सूजन हो सकती है। हाँ बिल्कुल सही बात है, पढ़ा था। दूसरा, ये बीमारी ज़्यादातर बूढ़े लोगों को, बुजुर्ग लोग को अफेक्ट करती है, ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तों, ज़्यादातर बच्चों को अफेक्ट करती है, स्पेशली वो बच्चे जिनकी उम्र पाँच साल से कम आपको देखने को मिलेगी। That is why option number A one only is the correct answer. फिर यहाँ पे आपसे पूछा गया टी सेल्स को लेकर, बताओ दो स्टेटमेंट है, दोनों में से कौन सा सही है। पहला, टी सेल एक प्रकार का रेड ब्लड सेल है, भाई यहीं पर गेम खत्म। T cell red blood cell है या व्हाइट ब्लड सेल है, बताइए। टी सेल दोस्तों यहाँ पर एक प्रकार का डब्ल्यू बी सी है, that is white blood cell है, व्हाइट ब्लड सेल का टाइप है। तो पहला स्टेटमेंट गलत। दूसरा, जो टी सेल है हमारे इम्यून सिस्टम का एक अहम हिस्सा है जो हमारे बॉडी को इन्फेक्शन से बचाता है। हाँ बिल्कुल ये सही बात है, that is why option number B two only is the correct answer. फिर आपसे पूछा गया स्पर्म वेल्स के बारे में, बताओ दो स्टेटमेंट्स हैं, कौन सा सही है। तो पहला, स्पर्म वेल टूथड वेल्स के मामले में सबसे बड़ी वेल है, बिल्कुल सही बात है। दूसरा, स्पर्म वेल केवल और केवल ट्रॉपिकल ओशंस में पाई जाती हैं, ये गलत है क्योंकि स्टार्टिंग में ही आपको बता दिया स्पर्म वेल्स दोस्तों सभी जगह पर सभी समुद्र में देखने को मिल जाती हैं, सभी एरियाज में यहाँ पर पाई जाती हैं। तो यहाँ पर इस वजह से इसका आंसर क्या होगा, option number A one only is the correct answer. तो ये था दोस्तों आज का हमारा इंपॉर्टेंट सा डिस्कशन। आई होप आपको मजा आया होगा। तो क्या स्कोर आपका आया है बताइए नीचे कमेंट सेक्शन में। इसी के साथ में करते हैं लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।